हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सुमन सिंह और स्वागत है आपके अपने चैनल Suman Kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू और बैंगन की सब्ज़ी। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाएँगे और क्या-क्या चाहिए बनाने के लिए। सबसे पहले 500 ग्राम हमने बैंगन लिया हुआ है, आप कोई सा भी बैंगन ले सकते हैं। इसे अच्छा से धो लिया है हमने और अब इसे कट करेंगे। तो इस तरीके से डंडी हटा करके हमें कट करना है बैंगन को। तो आप देख सकते हैं पहले कट करके हम चेक कर लेंगे ख़राब तो नहीं है। उसके बाद इसे चार भागों में हम कट करेंगे। चार भाग करने के बाद इस तरीके के पीसेज में हमें कट कर लेना है बैंगन को। आप देख सकते हैं किस तरीके के पीस हम कट कर रहे हैं। इस तरीके के पीसेज में कट करेंगे। इसी तरीके से सारे बैंगन को हम कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं सारे बैंगन कट कर लिया है हमने और यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के आलू भी इसी तरीके के पीसेज में कट कर लिया है मैंने। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। गैस ऑन करके हमने कुकर गरम कर लिया है और गरम हो रहा है तब तक हम यहाँ पे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पेस्ट तैयार हो चुका है। अब चलिए कुकर में हम डालते हैं चार टेबल स्पून सरसों का तेल। गरम होने के बाद दो पिंच हींग डालेंगे और हाफ टेबल स्पून जीरा डालेंगे। उसके बाद एक तेज़पत्ता हम डाल देंगे। फ्राई होने के बाद इसमें ऐड करेंगे एक बड़े साइज का कटा हुआ बारीक प्याज और इसे फ्राई करेंगे हम गोल्डन ब्राउन होने तक। जब तक ये प्याज फ्राई हो रहा है हम मसाले यहाँ ले लेंगे। तो एक बड़े चम्मच हम इसमें ले रहे हैं धनिया और जीरा पाउडर और half tablespoon red chilli powder, one four tablespoon हल्दी पाउडर, टेस्ट के हिसाब से नमक। इसमें दो से तीन टेबल स्पून पानी डालकर हम अच्छा से इसका घोल तैयार कर लेंगे मसालों का और इसे रख देंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो आप देख सकते हैं ये घोल बिल्कुल तैयार हो चुका है। चलिए प्याज चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल प्याज सॉफ्ट हो चुका है, गोल्डन ब्राउन कलर भी आ चुका है। तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे जो अदरक और लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट हमने तैयार किया था उसे। यहाँ पे आप ध्यान रखें, आधे इंच अदरक का टुकड़ा लेना है और दो से तीन हरी मिर्च हमने लिया है। लहसुन थोड़ा ज़्यादा लेना है तो आठ से दस कलियाँ हमने लहसुन का लिया हुआ है। इसे आधे मिनट तक हम इस तरीके से प्याज में भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे घोले हुए जो मसाले हमने तैयार किया है उसे। तो आप ये देख सकते हैं आधे मिनट हो चुका है। उसके बाद इसे इसमें हम मसालों को ऐड कर देंगे।
इस तरीके से हम चला लेंगे और इसमें दो से तीन टेबल स्पून और पानी ऐड कर देंगे मसालों को भुनने के लिए। तो ये आप देख सकते हैं, इसमें हमने पानी ऐड कर दिया है और मसालों को हम चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे ऑयल सेपरेट होने तक। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं चार से पाँच मिनट बाद यहाँ पे बिल्कुल ऑयल सेपरेट हो चुका है। तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे टमाटर और टमाटर हम आधी मिनट तक पकाएँगे, यानी कि टमाटर जब तक सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हमें पका लेना है इसे। तो इस तरीके से चला देंगे और यहाँ पे हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून कस्तूरी मेथी। ये ऑप्शनल है, मुझे बहुत पसंद है इसलिए हम हर सब्ज़ी में ऐड कर लेते हैं। सो ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें या ना डालें, बट डालने के बाद इसका स्वाद दो गुना हो जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टमाटर भी सॉफ्ट हो चुका है और मसाले तो पक ही चुके हैं। तो यहाँ पे अब हम ऐड कर देंगे कटा हुआ आलू और बैंगन। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बैंगन ऐड कर देंगे, उसके बाद से इसमें कटा हुआ आलू ऐड कर देंगे और अच्छा से इसे चलाते हुए हमें दो से तीन मिनट तक भुनना है। आप देख सकते हैं इस तरीके से। इसे एक से डेढ़ मिनट भुनने के बाद हम इसे थोड़ा सा ढककर एक से डेढ़ मिनट भून ले, पका लेंगे इस तरीके से। तो चलिए अब चेक कर लेते हैं। तीन मिनट हो चुका है, यहाँ पे बैगन बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। तो आलू और बैगन दोनों मसालों में अच्छा से भून चुका है। तो फ्रेंड्स आप यहीं पे आप देख सकते हैं इसमें अभी लिक्विड है। तो यहीं पे आप कुकर का ढक्कन बंद कर दीजिए और दो सीटी ले लीजिए। लेकिन मुझे इस सब्ज़ी के साथ रोटी और चावल दोनों बनाना है तो मैं थोड़ा सा इसमें ग्रेवी के लिए पानी भी ऐड करूँगी। तो सबसे पहले हाफ टेबल स्पून इसमें हम गरम मसाला ऐड करके मिला दे रहे हैं। उसके बाद से इसमें आधी कप हम पानी ऐड करेंगे। ये आप देख सकते हैं। आप यहाँ पे पानी ऐड करना ना चाहें तो बस दो सीटी लगा लें, सब्ज़ी आपकी रेडी है। तो हम पानी डालने के बाद कुकर को बंद करके दो सीटी ले लेंगे। ये दो सीटी लेने के बाद, ठंडा होने के बाद मैं कुकर खोल रही हूँ। तो आप देख सकते हैं सब्ज़ी बन के बिल्कुल रेडी है और आप यहाँ पे कलर भी देख सकते हैं। तो चलिए थोड़ा सा इसमें हम हरा धनिया डाल देते हैं बारीक कटा हुआ। आप देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ा सा ग्रेवी है, ज़्यादा ग्रेवी नहीं है और ग्रेवी की थिकनेस भी आप देख सकते हैं। तो इसे रोटी या चावल दोनों के साथ आप इसे खा सकते हैं, सर्व कर सकते हैं। तो चलिए धनिया पत्ता अब हम डाल कर के और सब्जी को सर्व कर लेते हैं। सब्जी बिल्कुल रेडी हो चुका है।
तो ये आप देख सकते हैं धनिया पत्ता हमने ऐड कर दिया है। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। और ये सब्ज़ी यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी बन जाता है और आप इसे किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। तो ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। तो thank you.